हेलो स्टूडेंट्स, मैं ऋषभ पांडे, मैं यहाँ पर आपको बायोलॉजी पढ़ाने वाला हूँ। Biology eleventh and twelfth, biology eleventh and twelfth. Okay, तो आइए हम लोग आते हैं अपने इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ की बायोलॉजी पर। मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, मैं यहाँ पर जो कुछ भी पढ़ाऊँगा सब एनसीईआरटी बेस्ड ही पढ़ाऊँगा। एनसीईआरटी को हम लोग रेफरेंस बुक मानते हुए और एनसीईआरटी की ही बात करेंगे। जो कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा होंगी वो मैं डिस्कस कर दिया करूँगा। वैसे तो कुछ एनसीईआरटी के अलावा कुछ पढ़ने की ऐसा ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी यदि किसी पॉइंट की ज़रूरत पड़ती है तो आप निश्चिंत रहें, आपको कहीं और से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ पर पढ़ेंगे। ओके, आइए, तो मैंने आपको बताया कि मैं इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ की ncert biology पढ़ाने वाला हूँ। तो इसमें सबसे पहले मैंने ट्वेल्थ की ncert biology को चुना है और उसमें से मैंने एट्थ यूनिट को चुना है। एट्थ यूनिट क्या है? बायोलॉजी इन ह्यूमन वेलफेयर। सभी लोग जानते होंगे, जो नहीं जानते हो जान लें। बायोलॉजी इन ह्यूमन वेलफेयर, मानव कल्याण में जीव विज्ञान, इसका अर्थ है। तो मानव कल्याण में जीव विज्ञान का अर्थ क्या, इसका मतलब क्या है, इसका ऐसा इसकी मीनिंग क्या है, बायोलॉजी इन ह्यूमन वेलफेयर की मीनिंग क्या है? तो मानव कल्याण में जीव विज्ञान का मतलब है हमारे लिए, मतलब ह्यूमंस के लिए, हमारे लिए बायोलॉजी का बहुत महत्व है। यहाँ तक कि हम भी तो बायोलॉजी के अंतर्गत अंतर्गत ही आते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो मैं सबसे पहले एट्थ यूनिट को चुना हूँ और एट्थ यूनिट में तीन चैप्टर्स हैं। इन तीन चैप्टर्स, जो कि एट्थ यूनिट में तीन चैप्टर्स हैं, फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड, लेकिन एनसीईआरटी के पॉइंट ऑफ व्यू से एट्थ, नाइन्थ एंड टेंथ, जिनमें एट्थ चैप्टर है इस यूनिट का फर्स्ट चैप्टर जो है, और वैसे eighth chapter human health and disease, ठीक। और उसके बाद जो हमारा नाइन्थ चैप्टर है वो है strategies for enhancement in food production, ninth chapter. उसके बाद टेंथ चैप्टर हमारा है microbes in human welfare. Okay, तो आइए हम लोग आते हैं। सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे कि पहली बात तो आपको जानना होगा कि ह्यूमंस क्या है। ह्यूमन हम लोग हैं। बायोलॉजी का मतलब आप जानते होंगे, पहले भी पढ़ चुके होंगे, बायो का मतलब लिविंग, लॉजी का मतलब स्टडी, ठीक। तो आप इतना तो जानते ही होंगे। तो आइए हम लोग बायोलॉजी इन ह्यूमन वेलफेयर के first chapter human health and disease पर आते हैं। ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज, इनमें तीन चीज़ें, एक ह्यूमन है, उसका हेल्थ है, उसको होने वाली डिजीजेस हैं। तो सबसे पहले मैं आता हूँ किसके बाद ऊपर, ह्यूमन के ऊपर। ह्यूमन कौन है? ह्यूमन हम लोग हैं, मैं हूँ, आप हैं। आप ह्यूमन नहीं होते तो मेरे से पढ़ते नहीं, ओके, तो उसके बाद आती है बात हेल्थ की। हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग जो हेल्थ की डिफिनीशन देखेंगे, हेल्थ की पुरानी कई डिफिनीशन थी, कई अवधारणाएँ थी। पुराने लोग बहुत कुछ सोचते थे और हम भी बहुत कुछ सोचते हैं हेल्थ के बारे में। हेल्थ को सुनने के बाद हमारे दिमाग में कई चीज़ें चलने लगती हैं। क्या चीज़ें चलती होंगी हेल्थ को जानने के लिए? हेल्थ को जानने के लिए हमारे दिमाग में हेल्थ शब्द आया, उसकी प्रोसेसिंग के बाद यही निकलता होगा कि कोई व्यक्ति है जो ठीक है देखने में, कोई व्यक्ति है जो लूला लंगड़ा नहीं है, उसकी इसका मतलब उसका हेल्थ ठीक है। कोई व्यक्ति है जो किसी बीमारी से पीड़ित नहीं है, देखने में नहीं पीड़ित है, वैसे पीड़ित हो सकता है लेकिन लोग कहेंगे मैं इसको देख रहा हूँ, इसकी हेल्थ तो बहुत ठीक लग रही है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। हेल्थ कई चीज़ों पर डिपेंडेंट है, ठीक है। तो ऐसी ही जो पुरानी अवधारणाएं थी, जो पुराना दिमाग था, पुराने लोग थे, वो लोग यही सोचते थे। जैसे कि ग्रीक्स में हिप्पोक्रेट्स थे और हमारे यहाँ इंडियन आयुर्वेदा। इन्होंने कुछ इधर उधर की बातें की, अपना मत रखा, मतलब इन्होंने माना हेल्थ की, हेल्थ की जो डेफिनेशन दी, इन्होंने दिया state of mind and state of body, ठीक है। किसने दिया? इंडियन आयुर्वेदा एंड ग्रीस के हिप्पोक्रेट्स ने। तो ये सारी चीज़ें थी। और उसके बाद ये भी माना गया इसमें कि जो ब्लैक बाइल पर्सन है वो हॉट पर्सनालिटी होगा और उसको फीवर होगा, ये चीज़ें मानी गई। लेकिन बाद में एक साइंटिस्ट आए, उनका नाम था विलियम हार्वे। उन्होंने ब्लड सर्कुलेशन की खोज की और ब्लड सर्कुलेशन की खोज करके उन्होंने सबको चौंका दिया और इस सारी थ्योरीज को उन्होंने खारिज कर दिया, सिरे से खारिज कर दिया और फेल कर दिया इन सबको। कहा ऐसा कुछ भी नहीं है, जिसके ब्लैक बाइल है वो पर्सन भी नॉर्मल हो सकता है और जिसको नहीं है वो भी पर्सन नॉर्मल हो सकता है। तो उन्होंने ऐसी बातों को गलत ठहरा दिया, ठीक है। उसके बाद हेल्थ की बात, कुछ चीज़ों से हेल्थ इफेक्ट होता है। हेल्थ किन चीज़ों से इफेक्ट होता है, तो इस चीज़ को हम लोग जरूर जानेंगे कि हेल्थ किन कैस, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिस जो हेल्थ को अफेक्ट करती हैं। हेल्थ को तीन चीज़ें अफेक्ट करती हैं, एक तो जेनेटिक डिसऑर्डर, दूसरा इन्फेक्शन और दूसरा लाइफ स्टाइल। तीन चीज़ें जो हैं वो हेल्थ को अफेक्ट करती हैं। एक क्या, genetic disorder, infections and life styles. तो जेनेटिक डिसऑर्डर क्या है? जेनेटिक डिसऑर्डर वो डिस वो चीज़ें हैं जो हमें अपने माता-पिता से मिलती हैं या जो माता-पिता से दूसरी पीढ़ी में जाती हैं, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसमिट होती हैं, ठीक। तो वो उन्हें जेनेटिक डिसऑर्डर कहा जाता है। जैसे कोई भी बीमारी हमारे माता-पिता को थी वो हमें मिल गई, यानी कि वो ट्रांसमिट हो गई, ट्रांसमिट हो गई तो हमें डिजीज होगी, ठीक। और इन्फेक्शन, इन्फेक्शन की हम लोग बात करेंगे। इन्फेक्शन क्या है? इन्फेक्शन कोई भी पैथोजन है, कोई भी डिजीज काजिंग एजेंट है। पैथोजन का मतलब क्या है, डिजीज काजिंग एजेंट वो है, उससे हम इन्फेक्ट हो गए, मतलब हमको कोई डिजीज हो गई, ठीक है, इससे भी हेल्थ जो है अफेक्ट होती है। तीसरी चीज आती है लाइफ स्टाइल। लाइफ स्टाइल क्या चीज़ है, आप कैसे रह रहे हैं, क्या खा रहे हैं, क्या आपकी डाइट है, आप किस तरीके से अपने जीवन को व्यतीत कर रहे हैं, आप योगा कर रहे हैं कि नहीं, आप सही नींद ले रहे हैं कि नहीं ले रहे हैं, आप नींद ज़्यादा ले रहे हैं, मतलब जो चीज़ आप ज़्यादा भी कर रहे हैं वो भी आपके लिए हानिकारक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो हेल्थ को अफेक्ट कर सकती हैं, ठीक है। तो ये चार सारी चीज़ें हमने एनसीईआरटी के पहले पेज की हर एक बात डिस्कस कर ली। वैसे मैं एनसीईआरटी की अभी हर लाइन पढ़ूंगा और आपको हर लाइन में बताऊंगा कि इसमें क्या चीज़ दिया गया है, जिससे आपको मैं ये गारंटी करता हूं आपको मेरा क्लास करने के बाद एनसीईआरटी की किसी लाइन में दिक्कत नहीं होगी। एनसीईआरटी में बच्चों का जो इंटरेस्ट नहीं बनता, बच्चों का पढ़ने का मन ही नहीं करता एनसीईआरटी में, टीचर्स उनको ऐसा इंटरेस्ट दिला ही नहीं सकते हैं जो मैं यहाँ आपको दिलाने वाला हूँ। तो आप यकीन मानिए और बिल्कुल ध्यान से देखिए। तो मैंने पहले पेज की सारी चीज़ें डिस्कस कर दी, अभी मैं लाइन बाय लाइन पढ़ूंगा भी, ठीक है। इसमें एक साइंटिस्ट आपके दिए गए हैं इसी चैप्टर के ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज के बाएं साइड पर, लेफ्ट हैंड साइड पर दिए गए हैं, उनका नाम है एम एस स्वामीनाथन। तो उनके बारे में आप थोड़ी सी चीज़ें जान लें, बाकी मैं अभी उनको पढ़ूंगा तो आपको सब कुछ बता दूंगा, लेकिन थोड़ी चीज़ें आप जानते रहेंगे, आपके दिमाग में क्लिक होता रहेगा उनका नाम सुनते हुए। ये चीज़ें तो आपके दिमाग में आ ही जाए, जो चीज़ें मैं आपको बताता हूँ वैसे बता रहा हूँ कहानी के तौर पर, वो चीज़ें यदि आप उस चीज़ को सुने तो आपके दिमाग में इतनी बातें तो खटक ही जानी चाहिए कि हाँ मेरे समझ में आ गया, ठीक है। तो एक साइंटिस्ट दिए गए हैं लेफ्ट हैंड साइड पर, उनका नाम है एम एस स्वामीनाथन। उनका जन्म तमिलनाडु के कुंबाकुनम में हुआ था 1925 में, 1925 में, ठीक है। और ये father of green revolution in India थे। जब कहीं भी क्वेश्चन आ गया father of green revolution in India, आप एम एस स्वामीनाथन लगा दीजिएगा, ठीक है। और कहीं पर मान लीजिए कि ग्रीन रिवोल्यूशन के बारे में लिखने के लिए आ गया तो आप ये लाइन लिख सकते हैं कि father of green revolution in India is क्या, M S Swaminathan, M S Swaminathan, M N M S Swaminathan, ठीक है। उसके साथ ही एक साइंटिस्ट का नाम आप और याद कर लीजिए इन्हीं के साथ कि father of green revolution in India तो एम एस स्वामीनाथन थे, लेकिन father of green revolution in the world कौन थे? वो थे Norman E Borlaug. Norman E Borlaug, father of green revolution in India M S Swaminathan, father of green revolution in the world Norman E Borlaug. Okay, ये चीजें आप बिल्कुल एकदम दिमाग में बैठा लीजिए। उसके बाद हम लोग आते हैं हेल्थ के बारे में, जो सही सही लिखा गया। मैंने ग्रीक और इंडियन आयुर्वेदा की बात कर ली, फिर उसको खारिज करने वाले साइंटिस्ट, उनको फेल करने वाले साइंटिस्ट थे विलियम हार्वे, जिन्होंने ब्लड सर्कुलेशन की खोज की, उनकी भी बात मैंने कर ली कि उन्होंने खारिज तो कर दिया, लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया कि हेल्थ क्या है। तो हेल्थ की फिर सही डिफिनीशन आई जो कि आपके एनसीईआरटी में दी गई है कि complete physical, mental and social wellbeing.
ऐसा करके एक लाइन लिखी गई है आपके एनसीईआरटी में। उसका क्या मतलब है? उसका मतलब है कि आप फिजिकली फिट हो, ठीक, आप मेंटली फिट हो और सोशल वेलबींग, आप समाज में सही से रह रहे हो, आप सोशली भी सही हो। मतलब क्या है इसका? आप हेल्थ फिजिकली फिट हो, आप देखने में सही हो, आपका कोई किसी अंग में, किसी ऑर्गन सिस्टम में कोई प्रॉब्लम ना हो। और मेंटली फिट होने का मतलब है आप डिप्रेशन के शिकार ना हो या किसी भी मानसिक बीमारी से आप पीड़ित ना हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आती हैं माइंड, मतलब मेंटली फिट होने के लिए आती हैं। उसके बाद आता है सोशल, आप समाज में कैसा रह रहे हैं, किसी को गाली नहीं दे रहे हैं, किसी को मारपीट तो नहीं दे रहे हैं कि बात बात पर आप झगड़ा, बात बात पे गुस्सा आ जाता है, ऐसा मैंने देखा है कई लोगों को। तो ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद।